मुंबई में इंडिया गठबंदन के बैठक 31 अगश्ट और 1 सितंबर को आयुजित की गई और इस बैठक में ये तैक किया गया कि एंडिये को साथ मिलकर 2024 में हराएंगे और उनके सरकार को बाहर कर देंगे सत्ता से और सरकार आएगी तो इंडिया की राहूल गांधी भी बा कि बखुबी एक कहानी नजर आएगी कि अखिर मिटिंग में 28 विपक्षिनेता जब एक साथ मिले तो क्या कुछ हुआ तो कुछ तस्वीर निकाल कर आपके लिए लाए हैं कि आखिर इस मिटिंग जो बैठक हुई मुंबई में उस बैठक में जो तस्वीरे निकली है उस त पस्वीर की कहानी बताने से पहले आपकी जनकाडी के लिए भी बता दें कि अब 2 अक्टूबर को कॉंग्रेस के तरब सी राहूल गांधी महात्मा गांधी के जहनती पर कुछ बड़ा एलान करने के भी बात कहें और साथ में ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि 2 अक्टूबर एक मंच से एक बार रैली में उतरेंगे लेकिन फिलाल आज आपको उस फोटो की कहानी बताते हैं जो इंडिया गटवंदन से कुछ तस्वीर बाहरा ही है जिसकी चर्चा खूब हो रही है तो आज अभी पहले फोटो देख लेगे अब इस तस्वीर की बात करें जो आपको आप समझ सकते हैं कि टीम सी नेता ममता बनर्जी से कपिल सिब्बल जो पहले कॉंग्रेस में थे और उसके बाद वह सपा में शामिल हो गए तो दोनों के मुलाखात किस तरह से हुई हसी मजाक के बीच की यह तस्वीर है जो अब चर्चा का विश्य बना हुआ है दूसरी त करती हुई यह तस्वीरें उनके सोशल मीडिया पर भी वाइड़ा हु रही कि ऐसे कौन सी बाचित हुई उसके बाद यह नेतेश कुमार सोनिया गांधी और राहुल गांधी मंगता बनर्जी की यह हस्ता मुस्कुराता वह तस्वीर है कि ऐसी कोई मजाक हुए जिस वज़ अरए जब खडगे से बाचित के बाद सोनिया गांधी से कुछ कहने के लिए बाचित कर रहे थे तो सुनिया गांधी बड़े गोड़ से सुन रही थी जिसके भी चर्चा हो रही है और लोग कमेंट करकी यह भी कह रहें कि आकिर इन दोनों के बीच में बाचित क्या हुई उसके बाद ये तस्वीर के चर्चा होने लगी, उसके बाद शुप्रिया सुले आप पीछे देख सकते हैं, उसके बाद इस तस्वीर की बहुत ही दिल्चस्प कहानी है कि केजरीवाल मंच पर लडखरा कर गिर गये थे, उसके बाद ये सितरा मियचूडी और डीर आ जाने के के चर्चा हो गई कि खिजरीवाल मंच पर गिर गये और उसके बाद ये फोटो भी वाइरल हो गया कि अकसर के जिवाल लडखरा जाते हैं और गिर जाते हैं, तरह तरह के कमेंट भी करने लगे और तंज भी कसा जाने लगा, आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि ये दू ममता बेनर जी और सोनिया गांदी एक दूसरी को शाल ओढ़ाकर और दूसरे मुलाखात की हो, अकसर नहीं देखा गया है कि ममता बेनर जी और सोनिया गांदी की मुलाखात हुई हो और इस तरह से मुलाखात हुई हो कि बाचीत हो और हस्ती रहें और उनको शाल ओढ़ाएं यह इस तस्वीर के सबसे खास चर्चा है क्योंकि मलिका अरजुन खडगे कॉंग्रेस के अध्यक्ष है और उनके लेफ्ट और राइट में सोनिया गांधी और राहुल गांधी खड़े हैं आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं कि कैसे खड़गे से बाचित हुई थी और यह तस्वीर देखे जब केजुरीवाल मंच से गिरने लगे थे तो उन्होंने डी राजा और सिताराम यचुडी ने उनको पकड़ लिया था ताकि वो गिरे नहीं तो यह मंच के तस्वीर ह अठक समाप्त हुई एक सितंबर को मुंबई में तो इंडिया के 28 नेता एक मंच पर एक फ्रेम में फोटो खेचवाते नजर आए और इस फोटो सेशन के बाद में उनके बीच में यह तैक किया गया कि 2024 में एंडिये को हराने के लिए कौन-कौन से मास्टर प्लान तयार किय बेला कई में चाहेंगे जिससे बीजेपई वाले एंडिये को प्रास्त किया जा सके इस में लालो प्रसाद यादब भी थे तरहां कि आधिके सबसे बढ़ा उपलब्दी होगी अलएक रहात यह लेकिन जो तस्पीरेंस har通 कर आई 살 यह कुछ तसबीर थी जिसके चर्चा हो रही है और काफी चीज कहा भी जा रहा है लेकिन इंडिया गश्बंधन अपूरी तरह से तयार हो चीकिए और 2024 चुनाव के लिए 222024 ने मोधी जाएंगे और इंडिया की सरकार आएगी इंडिया सत्ता में आएगी और जो भी जूट बोलते हैं तो अगर दे की से लगी और इस तस्वीर और क्या कहानी थी जिसको मैंने आपको बता भी तिया तो इसके झाल झाल